सारा दिन वीडियोस मैं डालता हूँ उस पर कमेंट्स ही ये आते हैं कि आप क्या गए थे होटल, आप क्या गए थे होटल। तो आ, मैं जस्ट यहीं पे क्लियर करने आया हूँ ये बात। किसी ने भी क्लियर नहीं की थी ये बात, तो मुझे यहीं पर क्लियर करनी थी, अपने आप को खुद ही क्लियर करना था क्योंकि हर किसी के पास ये बात पहुँच चुकी है, तो मुझे किसी ने भी आके यहाँ पे क्लियर नहीं किया। और बाकी किसी पर भी थोड़ी सी बात हो जाए तो सब उनको क्लियर करने पहुँच जाते हैं। बाकी आ, आप लोग सब मुझसे यही पूछ रहे थे कि आप गए थे, तो हाँ जी मैं गया था होटल क्राउन में, छोड़ने गया था मैं। और उन दिनों हम लोग, मैं और नैना घर पे होते थे, और जिस दिन साजिद भाई पंजाब गए हुए थे तो मैं उस दिन गया था, मैं सितारा को छोड़ने में गया था। और जून के मंथ में, और उन्होंने मुझे कहा था कि कोई सब्सक्राइबर्स हैं, तो मैं उनको वहाँ पे छोड़ के आ गया था। तो यहाँ पे मैं अपने आप को क्लियर करता हूँ क्योंकि मुझे किसी ने भी क्लियर नहीं किया यहाँ पे, पता नहीं किस किस तरह के मुझे रोज़ कमेंट्स आते हैं और ये बात हर जगह फैली हुई है कि शाहरुख जाता था वगैरह वगैरह, तो मुझे किसी ने भी यहाँ पे आके क्लियर नहीं किया इस बात के लिए। मैं यहाँ पे आके क्लियर करता हूँ। और हमारी फैमिली में सब जानते हैं कि आ, कौन सच्चा है। और मैं काफ़ी टाइम से चुप था, मैंने इतनी वीडियोस बनी, बीच में सबने वीडियोस बनाई इस पर कि सलमा बाजी ही झूठी हैं, सलमा बाजी ही झूठी है। तो मैं जस्ट यहाँ पे यही क्लियर करना चाहूँगा कि सलमा बाजी झूठी नहीं है, वो सच्ची हैं। और उनका किसी ने भी यहाँ पर साथ नहीं दिया, सिर्फ मैं। और ये जो बात मैंने की है बोलना बहुत मतलब मुश्किल थी क्योंकि काफ़ी रिश्तों का मतलब देख के बात करनी थी, लेकिन आ, एक बंदे को अगर आप झूठा करके अगर ये आप सब खुश रहते हैं तो मुझसे ये नहीं होता। तो मैंने अपने आप को ये मैंने सलमा बाजी को भी क्लियर कर दिया यहाँ पे और अपने आप को भी क्लियर कर दिया।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो सभी को याद होगी जिसके अंदर इसने आके खुद कन्फेंस किया है, बताया है कि हाँ मैं छोड़ के आता था। और पिटारा ने ये तो मेरा नहीं ख्याल कि बोली होगी कि सब्सक्राइबर आए हैं। आप लोगों को पता ही है कि नैना ने क्या बोली थी फसादन औरत को कि हमें लगा था कि एजाज आया हुआ है, तो इन लोग सब्सक्राइबर बोल के फिर भी उसकी इज्जत रखे थे। इन लोगों ने एजाज का नाम नहीं लिए थे खुल के, जाहिर सी बातें ले नहीं सकते हैं क्योंकि इनके घर में चलती है गुंडागर्दी। और पिटारा एक नंबर की क्रिमिनल औरत है, क्रिमिनल माइंड औरत है। और उसने किस तरह से जो जो लोगों ने उसका साथ नहीं दिए, उसको नहीं चाटे थे और सच बोले थे कि किस किस तरह से इसने उन लोगों को गिराई और शाहरुख का चैनल तलक के उसने डिलीट करवाई। तो ये सब चीज़ों से आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि पिटारा कितनी बड़ी क्रिमिनल माइंड की बंदी है। अभी देखो पूरा ख़ानदान था जिसमें से किसी ने भी सलमा का सपोर्ट नहीं किया था, किसी ने भी नहीं किया था, लेकिन सलमा की तरफ से ना किसी के चैनल को या किसी की ज़िंदगी को कोई नुकसान नहीं हुआ। और वहीं पे अगर आप लोग गौर करो, एक मामू नदीम था जो शुरू में उसने सलमा की सपोर्ट में वीडियो बनाया था, और एक शाहरुख था जिसने सच बोला था, और आज दोनों के ही चैनल नहीं है। यहीं से आप लोगों को पता चल सकता है कि पिटारा कितनी बड़ी डायन किस्म की क्रिमिनल माइंड औरत है और किस तरह से वो लोगों को वाइटी से गायब कर देती है। सोचो पर्सनल लाइफ में उन लोगों को कितना हार्म पहुंचाती होंगी, कितना उन लोगों के साथ में गुंडागर्दी करती होंगी।
कभी चैनल के नाम से डराना तो कभी अंदर करवाने के नाम से डराना, कभी केस के नाम से डराना। अरे पिटारा अपने आप को क्लियर करने के लिए कितना गिरेंगी। और फिर बोलती है कि मैं तो सब्र करती हूँ, मैं अल्लाह पे भरोसा करती हूँ। अगर ये नहीं की होती ना ये कांड जो कि लोग बैठे हैं क्लियर करवाने के लिए, तीन साल मेरे ख्याल से होने को आ गया है, उस चीज़ को अभी तलक के इसको क्लियर ही करवाना है। मतलब कि चलो भाई एक बात है, सलमा गलत है, सलमा ने कुछ झूठ बोली, सलमा ने कुछ आ, करी आ, जैसे कि नाकाबिले बर्दाश्त हो, उन सब चीज़ों के ऊपर बात करना, उसके वजह से सलमा को ट्रोल करना, उसके ऊपर सवाल उठाना फेयर है, बिल्कुल फेयर है। लेकिन घूम फिर के आके पिटारा को क्लियर करना, सारी गेम समझ में आती है कि गेम क्या हो रही है। और जिस तरह से शाहरुख ने आके सच बताया था, उसके बाद में जिस तरह से धमकियां दी गई केस के वजह से और चैनल के वजह से, और फिर बाद में आप लोगों ने देखा ही है, जाहिर सी बात है इतना ज़्यादा किसी को ट्रोल करेंगी वो या पर्सनल उनकी ज़िंदगियों को हार्म करने की कोशिश करेंगी तो सामने वाला बंदा तो फिर झुकेगा ही झुकेगा ना, फिर तो वो माफ़ी मांगेगा ही मांगेगा। तो फिर बाद में इसने और नैना ने आके माफ़ी भी मांगे थे और आप लोगों ने देखा था कि शाहरुख का मुंह उसके अंदर किस तरह से बना हुआ था। और फिर बाद में शाहरुख ने एक और वीडियो बनाया था जिसके अंदर उसने सच भी बता दिया था कि हमें डरा धमका के वो वीडियो बनवाई गई थी। सारी वीडियो मेरे पास में सेव पड़ी हुई है। शाहरुख का मुंह बंद कर सकते हैं, उसका चैनल बंद कर सकते हैं, लेकिन है ना सच को है ना छुपा नहीं सकते। सच को कोई भी दरवाजे के अंदर बंद नहीं कर सकते। और सच यही है कि पिटारा ने गुनाह की थी, अब वो कितना भी कर ले लेकिन उसका गुनाह कभी भी है ना क्लियर नहीं होगा। और अगर के उसने नहीं की थी ना तो वो चुप करके बैठ जाती, लोगों को यकीन हो जाता कि हाँ उसने नहीं की थी इसीलिए तो वो चुप करके बैठ गई और अल्लाह ने इसको सच्चा साबित किया। लेकिन वो चुप करके नहीं बैठी, वो आज दिन तलक के अपने आप को क्लियर करवाने में लगी है। कभी किसी को पकड़ के लाती है, कभी किसके साथ गेम करती है, तो कभी किसी को पकड़ के लाती है। तो किस लिए अपने आप को क्लियर करवा रही है? क्योंकि उसने गुनाह की थी। और मैं बिल्कुल भी इस हक में नहीं हूँ कि पिछली बातें ले लेके आए, इसके ऊपर बातें करे और उस चीज़ को वापस से हाईलाइट करे। लेकिन जैसे कि मैंने बताई ना कि लोग घूम फिर के आ जाते हैं वही वाले टॉपिक के ऊपर कि नहीं भाई पिटारा ने कुछ नहीं की थी, सलमा ने झूठ बोली थी, सलमा ने ये झूठ लाई वो झूठ लाई, और सलमा को फंसाने की कोशिश की जाती है, बातों को मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है। तो फिर सच बताना मेरा फ़र्ज बनता है कि ना हम वो टाइम पे झूठ के साथ खड़े थे, ना हम उस चीज़ को आज भी झूठ बोलेंगे। हाँ मैंने बोली हूँ, अपनी लाइफ में भी बोली हूँ, मेरी लाइफ जाके आप लोग सुन लेना, मैंने उसमें बोली हूँ कि ऐसा कोई proof लेकर आओ जहाँ पे ये साबित हो कि हाँ सलमा ने प्लानिंग की थी, सलमा ने झूठी प्लानिंग प्लॉटिंग की थी और उसकी वॉइस, उसकी चैट वगैरह वो सब लेकर आओ, मैं खुद भी सलमा से सवाल करूँगी। लेकिन जितने प्रूफ हमने देखे हैं, जितने बयान हमने सुने हैं, लोग बोलते हैं ना कि उसने यहाँ पे कसम नहीं खाई, वहाँ पे खाई, उसने झूठी कसम खाई, वो ग्रीन पर्दे के आगे बैठ के कसम खाई, पीछे उसने ग्रीन पर्दा लगाई। चलो ठीक है, मान लेते हैं कि सलमा ने एक भी बात सच्ची नहीं की, हर एक बात की सलमा को झुटला देते हैं, लेकिन उन वॉइसों का क्या जो इसके सपोर्टर इसके चाटू कर रहे थे। हाँ, और वो भी ऐसा नहीं है कोई बाहर वाला, Babar की वॉइस, नज्जो की वॉइस, गोंचू की वॉइस, इसकी चैट, कसम खा लेते हैं दोनों के घर बच जाएंगे। हाँ, फिर इसका ये झूठ बयान देना कि मैंने कोई होटल के कमरे में कदम नहीं रखी, क्यों इसने ये कसम नहीं खाई कि मैंने किसी होटल में कदम नहीं रखी? लेकिन इसने ये कसम नहीं खाई, इसने ये कसम खाई कि मैंने किसी कमरे में कदम नहीं रखी। तो यहाँ से ये खुद पकड़े गई है, इसने खुद अपने आप को है ना, अ, जेड साबित किया है। वो सारी चीज़ें भी पड़ी है, वो सारी चीज़ें भी लगेंगी, सारी कोई चीज़ें लगेंगी। और मैं इस वजह से ना स-, अ, शाहरुख को अप्रिशिएट करती हूँ कि एक वो बंदा था जो इसने आके सच बताया था। हाँ, उसको इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, उसको नुकसान पहुंचाया गया, उसकी रोजी रोटी बंद करवा दी गई। अब बोलेंगे कि नैना ने चैनल बंद करवाया है, जाहिर सी बात है कि वो आके सच बोल देता था और पिटारा नैना को धमकियां देती थी और बोलती थी इसको मना करो बोलने के लिए। फिर नैना के पास में भी क्या बचता, यही बचता ना कि हाँ भाई चलो इसका चैनल बंद करवा दिया जाए। क्यों किसी का चैनल बंद नहीं हुआ, नदीम का और शाहरुख का ही चैनल क्यों बंद हुआ? तो यहीं से आप लोग समझ सकते हो कि पिटारा किस तरह की चीज़ है।
और जिस कार्ड को लेकर इतना ज़्यादा प्रमोशन भी की जा रही है, मैं वहाँ पर सिर्फ इतना बोलूँगी कि उस किसी उस होटल के किसी रूम में भी मैंने एक कदम भी अंदर रखा हो, जो सज़ा देंगे ना वो उस सज़ा की मैं हकदार हूँ। अपने बच्चों की कसम खा खा रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं कहती हूँ कि ना इंसान जितना भी बोल लेना, कुछ भी बोल लेना, लोगों ने कहना इसने उस चीज़ की कसम तो नहीं खाई थी, बाकी जो इसने चैट दिखाई है कि कुरान का बोल रही है, कुरान का, कुरान का मैंने इसलिए बोला था कि जब मैं गलत हूँ ही नहीं तो मैं कुरान पाक उठाने के लिए तैयार हूँ कि वाकई मैंने ये काम नहीं किया तो मुझे इस काम में मत घसीटा जाए और मुझसे मत यूट्यूब पे माफ़ी मंगवाई जाए। और अल्लाह गवाह, अल्लाह भी मुझे कभी ना बख्शे कि मैंने उस होटल के किसी भी रूम में एक कदम पाँव भी रखा हो। ये अल्लाह मुझे सारी ज़िंदगी कभी भी ना बख्शे।
तो भाई सुन लिया आप लोगों ने क्या बोली है, कि मैंने उस होटल के किसी रूम में अगर कदम रखा हो। क्यों इसने ये नहीं बोली कि मैंने वो होटल में कभी भी कदम रखा हो तो मुझे अल्लाह कभी भी ना बख्शे। जब ये बच्चों की कसम खा रही है, वहाँ पे दो टेक लिए गए हैं, वहाँ पे आप लोग गौर करना, पहले भी इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हूँ, दो टेक लिए गए, कसम के बाद में इसने कुछ और बोली होगी, फिर वो वाला सीन इसने कट करके फिर आगे इसने कुछ और लगाई, और उस तरह से इसने अपने बच्चों की झूठी कसम नहीं खाई। क्यों? क्योंकि इसने कसम खाई ही नहीं, इसने वहाँ पे आ, सिर्फ और सिर्फ बच्चों की कसम, फिर आगे कट, और फिर इसने बोली कुछ और है जो कि इसने कट करके क्लिप हटा दी थी। तो अब बताओ कि हमने तो कभी भी नहीं बोले कि इसने crown hotel में जाके मुंह काला की थी, क्योंकि वहाँ पे तो जो कार्ड वगैरह का मसला हुआ था, जो आईडी कार्ड का मसला हुआ था, उसके वजह से इनको रूम मिला ही नहीं था, तो ये लोग दूसरी होटल गए थे। और ये जो इतनी सारी बातें की है ना, इन सब के ऊपर भी अलग से वीडियो बनाऊंगी। ये वाली जो इसकी क्लिप है ना, ये वाली वीडियो के अंदर जितनी भी इसने बातें की है इसके ऊपर भी वीडियो बनेगी, अलग से बनेगी। और ये सारा कुछ करने के लिए मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं कर रहा, लेकिन इसके खुद के सपोर्टर चाहते हैं कि इसको एक बार फिर से गंदा किया जाए, एक बार फिर से वो सारी चीज़ों को निकाल के लाया जाए और लोगों की आंखें खोली जाए जो भूल चुके हैं ना उस चीज़ को और सलमा को गलत समझने लगे हैं, तो उनकी भी वापस से घर की वापसी करवाई जाए और जो नए लोग आए हैं ना उनकी भी आंखें खोली जाए, उनको भी सच्चाई का पता लगाया जाए, उनको भी बताया जाए कि सच क्या है, किसने क्या किया क्या नहीं किया। तो इसके लिए ना मैं ये सारी चीज़ें ज़रूर लगाऊंगी। हालांकि मैं चाहती थी कि वीडियो टू वीडियो रिएक्शन हो और कोई भी पुरानी बातें ना लाई जाए, कोई भी चीज़ें ना निकाली जाए, लेकिन अब जाहिर सी बात है हम कभी भी शुरुआत तो करते नहीं हैं, हाँ ख़त्म हम ज़रूर करते हैं। तो इंशाअल्लाह इस मुद्दे को हम फिर एक बार ख़त्म करेंगे। और मुझे लगता है ना कि ये सब करने का सबसे ज़्यादा शौक़ पिटारा को खुद को है, क्योंकि अगर कोई अगर नहीं भी बात कर रहा होता है ना तो ये खुद अपने वीडियो में बात कर रही होती है कि दो साल पहले मेरे से ऐसा हुआ, दो साल पहले मेरे साथ में वैसा हुआ। तो इसको खुद को ना चाहिए रहता है कि ऐसा कुछ हो और अम, याद आए सबको, सबको पता चले कि इसने कितना गंद मचाई थी। तो कोई बात नहीं है, करते हैं और क्या। और इसने जो कुरान वाली बात की है कि कुरान का मैंने इसलिए बोला था कि जब मैं झूठी नहीं हूँ तो मैं क्यों कसम ना खाऊं। फिर दूसरी बात ये भी बोलती है कि यहाँ पे कसम खाएंगे तो भी लोग समझेंगे कि झूठी बोलते हैं, मतलब कितनी बातों को ये घुमा रही है। और इसने अगर समझ लो कि ये सच्ची थी, ठीक है, इल्ज़ाम झूठे लग रहे थे, तो ये तो फिर वाईटी पे आके चिल्ला के बोलती कि भाई चल तू भी कुरान शरीफ उठा, मैं भी उठाती हूँ कि मैंने ऐसा कुछ नहीं की हूँ। लेकिन आप लोगों ने वो चैट देखी है, उसमें इसने किस तरह से बात की है। इसने बोली है कि चलो दोनों जने कुरान उठा लेते हैं, दोनों के घर बच जाएंगे।
किस वे में तू घर बचा रही थी उसका? तू क्यों घर बचा रही थी? अगर के तू सच्ची थी, तेरे पे इल्ज़ाम लगा था, तो तू उसको घर बचाने की लालच क्यों दे रही थी? यहाँ पे तो तुझे उसका घर बर्बाद कर देना चाहिए था, हाँ? तुझे तेरा घर बचाना चाहिए था। तू सच्ची थी, तू कसम खाती और उसको चैलेंज करती कि खा तू भी कसम कि मैंने ऐसा कुछ की तेरे साथ में, तेरे साथ होटल में गई। सलमा को बोलती कसम खाने के लिए कि अब तू कसम खा कि कंफर्म मैं गई थी, मैंने ये की थी। लेकिन वहाँ पे तू बोल रही है दोनों जने कसम उठा लेते हैं, कुरान उठा लेते हैं, दोनों के घर बच जाएंगे। तो यहाँ पे किसको बेवकूफ़ बना रही हो बीबी? तुम्हारे खुद के बयान है ना, तुम्हें फंसा रहे, साबित कर रहे थे कि तुमने वो कांड किया था, तुमने गुनाह किया था। और ये हमने नहीं बोले, ये तुमने अपने मुंह से बोली है, ठीक है। और सारी चीज़ें है ना जो तुमने इस तरह से जताई है कि मैंने नहीं की, तो सारी चीज़ें लोगों को समझ में आ रही है। कार्ड को लेके भी बोली प्रमोशन की जा रही है, कैसे वही कार्ड जेब से निकला जो कार्ड, अ, जो होटल में तुमको छोड़ के आया गया था? हाँ, और उन्हीं दिनों में तुम घर से रात के टाइम पे गायब थी, उन्हीं दिनों में घोंचू गया था, उन्हीं दिनों में Babar की वाइफ ने वहाँ पे आके वीडियो बनाई। सबके सब मतलब अजीब ही हो गया, अपने आप हो गया, इत्तेफाक हो गया। नहीं बीबी, तुम लोगों ने गेम खेली, कितनी गेम खेली। कोई आके बोल रहा है कि मैं वहाँ पे गया था, वहाँ पे तो नैना और शाहरुख थे, ये तो गई नहीं थी। कभी बोलते हैं कि वो कोई और लड़की के साथ गया था, कभी बोलते हैं कि वहाँ पे तो कोई गया ही नहीं था। मतलब कि इतनी सारी कहानियाँ कौन बनाता है भाई? जो झूठा होता है ना वही कहानियाँ बनाता है, जो सच्चा होता है ना वो सीधा सीधा आके अपनी बातों को रख देता है। ये ये बात थी, मानना है मानो, नहीं मानना है ना मानो, अल्लाह गवाही पैदा करेगा, अल्लाह सच्चाई साबित करेगा। लेकिन ये औरत ने हर एक ऐसी कोशिश की, बातों को घुमा फिरा के, झूठे proof बना के, मैनिपुलेट करके, झूठी कस्में खा के, झूठी बातें करके सारा कुछ इसने करी। क्यों? क्योंकि ये गलत थी। जब मुजरिम है ना, मुजरिम होता है ना, तभी वो सबूत मिटाने की कोशिश करता है, तभी वो गवाह मिटाने की कोशिश करता है। क्यों सलमा ने नहीं करी? सलमा ने तो तुमको चैलेंज की थी ना कि तुम भी अपने आप को सच्चा साबित करो, proof करो अपने आप को, तुम्हें पूरा हक है अपने आप को proof करने का। उसने तुमको कोई धमकी नहीं दी, उसने कोई ऐसी बात नहीं की कि तुम मत बोलो, तुम अपने लिए मत लड़ो, तुम अपने सबूत मत लाओ, तुम अपने आप को सच्चा साबित मत करो। उसने कभी भी ये करने की कोशिश नहीं की। उसने बल्कि सामने से बोली कि आओ तुम भी proof लगाओ, तुम भी सच्चाई बताओ।
कि तुम सच्ची थी, लेकिन तुमने आईब्रो मुंडवा ली, हैं, बाल काट ली, इससे तुम सच्ची साबित हो गई। इससे ये proof हो गया कि हाँ तुम है ना डरा रही हो। किसको डरा रही हो? पूरे खानदान को डरा रही हो। तुम सलमा को डरा रही हो, तुम असगर को डरा रही हो, तुम तुम्हारी माँ को डरा रही हो कि देखो आज मैंने आईब्रो मुंडवाई हूँ, बाल काटी हूँ, कल मैं अपने आप को कुछ कर लूँगी, मैं लटक जाऊँगी, मैं नाले में गिर जाऊँगी, मैं गटर में कूद जाऊँगी, मैं बच्चों का कुछ कर दूँगी। ये सब करके तुम डरा क्यों रही थी? हाँ, इसीलिए डरा रही थी ना कि ये लोग कोई proof ना लेके आए, ये लोग सच सामने ना लेके आए, है ना, वरना तो तुम आराम से बैठती, बोलती लगाओ proof और सच्चाई बताती कि उन दिनों में तू कहाँ गायब थी, गोचू को तूने क्यों मारी थी, क्यों भेजी थी। ये सारी बातें करना चाहिए था ना कि तूने आईब्रो कटवा के, आईब्रो काट के दूसरों को डराने की कोशिश करना चाहिए था। तो पिटारा चाहे देखो कोई भी हो, कितना भी बड़ा सपोर्टर, हालांकि शुरू से लेके जिस दिन से ये मुद्दा आया है तब से लेके आज दिन तक के आप लोग देख रहे हो कि बंदे आते हैं, खूब इफेक्ट लगाते हैं, खूब कोशिशें करते हैं, खूब मेहनत करते हैं झूठी झूठी कहानियाँ बनाने की और ये सारा कुछ करके पिटारा को क्लियर करने की, फिर बाद में उनके मुंह काले होते हैं और वो पिक्चर से गायब हो जाते हैं। और आप लोग देख लो, जो जो लोगों ने ना इसको सपोर्ट करने की कोशिश की है ना, उनके क्या असर हुआ है वो आप लोगों को अच्छे से पता होगा, किस तरह से वो जलीलो ख्वार हुए, कितने बंदे आए और चले गए, लेकिन इसको कोई नहीं क्लियर कर पाया। क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि ये कभी हो ही नहीं सकती है भाई। सलमा भले ही कोई भी चीज़ में कितना भी वो बंदी है ना गलत हो, लेकिन ये वाला जो मुद्दा लेकर आई थी ना उसमें वो हंड्रेड परसेंट सच्ची थी, है और हमेशा वो सच्ची रहेंगी। इसके अंदर उसको कोई झूठा साबित ही नहीं कर सकता है। हो सकता है कि वो घबराहट में आके कुछ बातें अ, बोल दी होंगी किसी के सुनने के ऊपर, बोलने के ऊपर, जो बात जैसी नहीं है वैसी नहीं बोल के उसको अलग तरह से, वो सारी बातें, वो टाइम पे क्या सिचुएशन चल रही थी, कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या बोल रहा है, तो ये सारी चीज़ें तो चलो भाई अ, ठीक है, लेकिन मुद्दा तो गलत नहीं था, मुद्दा झूठा नहीं था, गुनाह तो हुआ था और वो हमें दिखा था। तो बस यही सारी बातें हैं। बाकी मैं तो अभी भी ऑफ़र दूंगी, अभी भी बोलूँगी कि ख़त्म करो इन सब चीज़ों को, क्यों एक बार और उसको जूतों के हार पहना के टमाटर और अंडे उसके ऊपर फिंकवाने हैं, उसको जलील करवाना है पिटारा को। तो इसके लिए मैं तो यही बोलूँगी कि अभी भी मौका है, ख़त्म कर दो, वीडियो टू वीडियो रिएक्शन दो, वीडियो टू वीडियो बात करो, क्योंकि ये सारा कुछ करने से ना सलमा का कुछ भी नहीं जाएगा। गंदी ये हो रही है, इसके बच्चे बड़े हो रहे। देखा था ना बीच में ये लाइव आई हुई थी तो इसके बेटे ने जेड जेड बोल के चला गया। सोचो कि इसके ऊपर थोड़ा तो असर हुआ होगा, कितनी बेगैरत है, फिर भी इतना थी तो असर हुआ ही था ना, लाइव बंद करके भागी थी ये।
तो इसके लिए इसके अच्छा चाहते हो या इसका बुरा चाहते हो? अगर अच्छा चाहते हो ना तो करो, अनाउंस करो कि नहीं हमें नहीं पुराने मुद्दे उखाड़ने हैं, वीडियो टू वीडियो बात करते हैं और तुम लोग भी वीडियो टू वीडियो बात करो। जितने भी इसको क्लियर करवाना चाहते हैं ना उनको बोल रही हूँ। तो आप लोग अपना बहुत इम्पोर्टेंट सा कमेंट मुझे ज़रूर देना। क्या मैंने इस वीडियो में कुछ भी ऐसा बोली हूँ जो पिछले दो साल पहले मैंने नहीं बोली थी? क्या कुछ भी अलग है? नहीं ना, पिछली बार जो सारी बातें आई थी वही बातें इस वीडियो में भी है। बस यही लोग चाहते हैं कि ये सारा गंद बार बार उठे और पिटारा बार बार गंदी हो। हम क्या कर सकते हैं। खैर चले, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।